हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरसीबी और एमआई के बीच में होने वाले नेक्स्ट ipl match की। सो, क्या होगी हमारी टीम, क्या होंगे प्लेयर्स के स्टैट्स, ग्लेन मैक्सवेल पे न्यूज़ है। सो ग्लेन मैक्सवेल को लेना कितना इंपॉर्टेंट आपके लिए आज के मैच में रहेगा, हर एक चीज़ मैं आपसे डिस्कस करूंगा। लास्ट में आपको फैन टू प्ले की टीम प्रोवाइड करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाला है। सो गाइस, आगे चलते हैं और बात करते हैं मैच डिटेल्स की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये अठारहवां मुकाबला जो कि पुणे में खेला जाएगा। और पुणे में अगर हम पिच रिपोर्ट की बात करें तो अभी मैं आपको आगे दिखा दूंगा प्रॉपर मैचेस के साथ कि यहाँ पे हो क्या रहा है। ठीक है, आगे आप वेट कीजिए, वीडियो को पूरा देखिएगा। फैंटेसी टिप्स की बात करें तो देखिए टीमों ने अभी तक जितने मैचेस खेले उसमें कुछ प्लेयर्स ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करा है, जिसमें आपको एक तिलक वर्मा देखने को मिलेंगे जो कि थोड़ा सा डाउन बैट करने आ रहे हैं, बट फिर भी काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं। इसके बाद आपको फाफ डुप्लेसिस दिखेंगे, विराट कोहली दिखेंगे, जिनका परफॉर्मेंस इस आईपीएल में बहुत अच्छा रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास है टी ब्रेविस, इसके अलावा आपके पास है पोलार्ड, एस अहमद है, हसरंगा है। बॉलिंग सेक्शन में अगर हम देखें तो यहाँ पे दो अच्छे बॉलर मुरुगन अश्विन, हर्षल पटेल काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे विकेट कीपिंग में ईशांत, दिनेश कार्तिक दोनों काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं जिन्होंने इस सीज़न अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। इसके बाद हम आगे चलते हैं प्लेयर बैटल की बात करते हैं। तो आरसी के बैट्समैन और एमआई के बॉलर्स की अगर हम बात करें तो कुछ आपको देखने को मिलेंगे प्लेयर बैटल, जैसे कि आपको सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है विराट कोहली वर्सेस जसप्रीत बुमराह। तो विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह के बीच में एक प्लेयर बैटल रहती है। बुमराह ने चार बार विकेट निकाली विराट कोहली की, बट विराट कोहली ने एटी वो एटी फोर बॉल्स पे एक सौ छब्बीस रन भी बनाए। इसके बाद आप देख सकते हैं जसप्रीत बुमराह मैक्सवेल को काफ़ी फंसाते हैं, पाँच गेंद, पाँच, छत्तीस गेंदों में चवालीस रन देकर पाँच बार इनकी विकेट इन्होंने निकाली है। फिर आप यहाँ पे डैनियल सैम्स और मैक्सवेल का भी एक मैचअप देख सकते हैं और एक पोलार्ड और विराट कोहली का मैचअप देख सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल रहेंगे और आज के मैच में ये आपको एक राइवलरीज टाइप देखने को मिलेंगी। ठीक है, इसके बाद हम आगे बात करते हैं प्लेयर बैटल की, जिसमें आपको देखने को मिलेंगे एमआई के बैट्समैन और आरसी के बॉलर्स। अब इसमें कुछ प्लेयर बैटल्स की अगर हम बात करें, कुछ अच्छे प्लेयर्स बैटल्स की, तो आपको देखने को मिलेगा। आ, सबसे पहले तो यहाँ पे सिद्धार्थ कौल की काफ़ी पिटाई करी है सूर्य कुमार यादव ने। फिर यहाँ पे करण शर्मा के खिलाफ अच्छे खासे रन बनाए रोहित शर्मा ने और सिद्धार्थ कौल की पिटाई यहाँ पे ईशान किशन ने भी करी है। हर्षल पटेल काफ़ी इकोनॉमिकल रहे हैं, देख सकते हैं चौबीस गेंदों में सत्ताईस रन दिए पोलार्ड को और बाईस गेंदों में सत्ताईस रन दिए रोहित शर्मा को, दोनों के दो दो बार विकेट भी निकालें। फिर इसके बाद सोलह गेंदों में सिराज ने ईशान किशन के सामने जो परफॉर्मेंस दी उसमें छब उनतीस रन पिटवाए, एक विकेट लिए। इसके बाद यहाँ पे मोहम्मद सिराज ने पोलार्ड का एक बार विकेट निकाला है तेरह गेंदों में, मैक्सवेल ने एक बार रोहित शर्मा का भी विकेट निकाला हुआ है और हर्षल ने सूर्य कुमार यादव का भी निकाला हुआ है। तो अगर आप देखें तो ज़्यादा कोई अच्छे बॉलर्स हैं नहीं आरसीबी के पास। हर्षल पटेल को अगर हम छोड़ दें, जो कि कटर्स के लिए जाने जाते हैं, पिछले पिछले सीज़न बहुत ही अच्छे फॉर्म में थे और ये सीज़न अभी उनका उतना अच्छा नहीं है, बट किसी भी दिन ये वापसी कर सकते हैं। और मैक्सवेल को भी आपको बता दूँ, ये अब प्रैक्टिस सेशंस में देखने को मिल रहे हैं और कंफर्म इस मैच में खेलने वाले हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं वेन्यू स्टैट्स की, तो देखिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन ही मुकाबले खेले गए यहाँ पे, जिसमें से दो बैटिंग सेकंड ने जीते, एवरेज स्कोरिंग 153 की। इंडिया का 201 हाईएस्ट इस वेन्यू पे पहले बना हुआ है। अब देखिए इस वेन्यू पे डोमेस्टिक लेवल पे इस आईपीएल से पहले क्या हुआ था, 41 मैचेस खेले गए थे टोटल हिस्ट्री में अगर आप देखें उठा के, और 41 मैच में से इन्होंने सॉरी बीस मैच बैटिंग फर्स्ट टीम ने जीते हैं और इक्कीस मैच बैटिंग सेकंड टीम ने जीते हैं। एवरेज 159 का है और चेन्नई सुपर किंग्स का 211 यहाँ पे हाईएस्ट टोटल बना हुआ है। मैक्सिमम अगर आप रेंज देखें नीचे स्कोरिंग पैटर्न में तो आपको देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा रेंज जो है वो 150 से 169 के बीच में देखने को मिलती है। इसके बाद हम आगे चलते हैं, बात करते हैं आखिरी मैचेस की जो वेन्यू पे खेले गए। इसको थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेंगे क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किन बॉलर्स ने कितने विकेट निकाले। सबसे पहले तो आखिरी मैच जो हुआ था वो हुआ था 6 अप्रैल 2022 में, ठीक है। अब उसमें हुआ क्या था, के के आर उसको 5 विकेट से जीत गई थी, दोनों टीमों ने 160 के आसपास की स्कोरिंग करी थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट इनिंग में स्पिन को एक विकेट मिला था और पेसर्स को 3 विकेट मिले थे। उसके बाद सेकेंड इनिंग में स्पिन को दो विकेट मिले थे और पेसर्स को तीन विकेट मिले थे। सेकंड इनिंग में स्पिन थोड़ी सी बेटर हुई थी और टोटल देखें तो तीन विकेट उस मैच में स्पिन ने निकाले थे और छः विकेट उस मैच में जो है पेसर्स ने निकाले थे, यानी तेज़ गेंदबाज। तेज़ गेंदबाजों ने दुगनी विकेटें निकाली थी। उसके पहले दो अप्रैल 2022 में एक मैच खेला गया था जिसमें स्कोरिंग 150 171 के आसपास हुई थी। जीटी ने उस मैच को चौदह रन से जीत लिया था। अब उस मैच में क्या हुआ था, स्पिनर ने देखिए फर्स्ट इनिंग में एक एक विकेट निकाली और पाँच विकेट पेसर ने। सेकंड इनिंग में एक विकेट स्पिनर, सात विकेट पेसर, टोटल दो विकेट सिर्फ स्पिनर और बारह विकेट पेसर। देख सकते हैं कितना फ़र्क है कि स्पिन डिपार्टमेंट को उतनी मदद नहीं है, पेस डिपार्टमेंट यानी तेज़ गेंदबाजों को काफ़ी मदद है। फिर इसके पहले एक उनतीस मार्च को मैच खेला गया जिसमें आप देख सकते हैं स्कोरिंग एक सौ उनचास और दो सौ दस के आसपास हुई। फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स को ज़ीरो विकेटें, छः विकेटें पेसर्स को मिली और स्पिनर्स को सेकंड इनिंग में तीन विकेटें और पेसर्स को चार विकेटें मिली। टोटल देखें तो थ्री रेशो टेन निकल के आता है, तो यहाँ भी पेसर्स ने बहुत डोमिनेट किया। यानी ओवरऑल पुणे में आप देखेंगे कि पेस डिपार्टमेंट यानी तेज़ गेंदबाज जो हैं, तेज़ गेंदबाज उन पर आपको फोकस करना है और बैटर्स भी अच्छा कर रहे हैं क्योंकि स्कोरिंग यहाँ पे कई बार 170 प्लस निकल के जा रही है। इस सीज़न ही कई बार ऐसा हुआ है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। आगे हम चलते हैं, बात करते हैं टॉप फाइव हाईएस्ट स्कोर्स की इस वेन्यू पे। तो देखिए इसी सीज़न काफ़ी रिकॉर्ड टूटे हैं, तो दो सौ दस आर आर ने यहाँ पे बनाया और इसके अलावा अगर हम देखें तो चेजिंग में भी यहाँ पे स्कोरिंग मैक्सिमम 196 के आसपास हुई है, तो इनको थोड़ा सा देख लीजिए और वेन्यू स्टैट है ये। इसके बाद हम बात करते हैं पॉइंट्स टेबल की, तो देखिए आरसीबी ने अभी तक तीन मैचेस खेले, तीन में से दो मैचेस को जीता है।
उसके बाद आप देख सकते हैं एमआई ने तीन में से तीनों मैचेस को हारा है। तो एमआई का ये सीज़न अच्छा नहीं रहा। हेड टू हेड की स्टेट की बात करें तो देखिए इकतीस मैचेस खेले आपस में, उन्नीस जीती एमआई की टीम और आरसीबी बारह जीती। बैटिंग फ़र्स्ट करते हुए एमआई ने दस मैच जीते, आरसीबी ने छः जीते, एमआई ज़्यादा जीती है। बैटिंग सेकंड करते हुए एमआई ने ज़्यादा मैचेस जीते। आखिरी पाँच हेड टू हेड हालाँकि लगभग बराबर है, क्योंकि आखिरी पाँच मैचेस में सबसे नीचे देख सकते हैं आरसीबी ने दो जीते, मुंबई ने दो जीते और एक मैच टाई हुआ, यानी लगभग फिफ्टी फिफ्टी का परफॉर्मेंस पिछले पाँच मैचेस से दोनों टीमों का आ रहा है। इसके बाद रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, आखिरी पाँच पाँच मैचेस में टीमें कैसा करके आ रही हैं रिसेंट फ़र्स्ट टेस्ट में। जैसे कि आप देख सकते हैं मुंबई का मैंने लिखा हुआ है lose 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 win win, यानी आखिरी तीन मैच मुंबई हार के आई है, उसके पहले के 2021 में दो मैचेस जो खेले थे वो दोनों जीत के आई थी। आरसीबी का देखें तो आखिरी कुछ मैचेस में आप परफॉर्मेंस देख ही सकते हैं, win win lose lose win, ये इनका परफॉर्मेंस है। लास्ट पाँच हेड टू हेड मुकाबलों की बात करते हैं, आखिरी पाँच मैचेस जब ये टीमें आपस में खेलें तो कितनी क्या स्कोरिंग हुई। आप देखेंगे मोस्टली इन दोनों टीमों के बीच में स्कोरिंग 150 प्लस होती है, ठीक है। हर मैच में आप देखेंगे 155 150 से ऊपर ही स्कोर आपको देखने को मिलेगा मैक्सिमम मैचेस में, ठीक है। एक आध मैच ख़राब हुआ तो हुआ, वरना मैक्सिमम मैचेस में 150 प्लस जाता है। प्लस 50-50 परसेंट दोनों टीमों ने मैचेस विन करे, एक मैच टाई हुआ है। टीम हिस्ट्री की बात करें तो ओवरऑल आईपीएल में 48 परसेंट विनिंग रेट है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का, और मुंबई का 57 परसेंट का विनिंग रेट है। यहाँ पे यहाँ पे मुंबई थोड़ी सी आगे है। मुंबई इंडियंस की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रोहित शर्मा ओपन करेंगे ईशान किशन के साथ, जहाँ अगर हम बात करें परफॉर्मेंस वाइज तो यहाँ पे ईशान किशन ने सीज़न फिर भी थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस दी है और रोहित शर्मा उतना अच्छा नहीं कर रहे, पिछला पिछले तीन मैच में एक ही बार परफॉर्म किया हुआ है। हेड टू हेड अगर आप देखें तो दोनों प्लेयर्स का एवरेज ही है। फिर आते हैं डिवाल्ड ब्रेविस, जो कि काफ़ी एक पावरफुल बल्लेबाज हैं और अभी अभी एंट्री इन्होंने मारी आईपीएल में। राइट ही बैट्समैन है, इकतीस का एवरेज, आखिरी तीन इनिंग्स में उनतीस, सोलह, छियालीस। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। आप तिलक वर्मा की थोड़ी सी इंपॉर्टेंस कम हो सकती है क्योंकि तिलक वर्मा का जो बैटिंग ऑर्डर है थोड़ा सा डाउन शिफ्ट हो गया है और डिवाल्ड को थोड़ा सा अप मौका मिलेगा खेलने का। अगर ये नहीं खेलते तो फिर तिलक वर्मा नंबर चार पे खेलते, तब उनकी इंपॉर्टेंस थोड़ी अच्छी होती। हालाँकि तिलक वर्मा ने इस सीज़न हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, देख सकते हैं लास्ट मैच में थर्टी एट है, उसके पहले सिक्सटी वन, उसके पहले ट्वेंटी टू है और डिवाल्ड का उनतीस, सोलह, छियालीस, ये इनके आखिरी कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस है। अगर हम बात करें सूर्या की तो सूर्या का भी फॉर्म काफ़ी ज़्यादा सुधर चुका है। लास्ट दो मैचेस से फिफ्टी प्लस की स्कोरिंग कर रहे हैं, एफर्टलेसली बैटिंग कर रहे हैं। हेड टू हेड में भी देखें तो सबसे अच्छा स्टेट यहाँ पे सूर्या का आपको देखने को मिलेगा अपोजिशन टीम के खिलाफ। फिर यहाँ पे केरन पोलार्ड जाते हैं जो कुछ ओवर बॉलिंग कर सकते हैं और हार्ड हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं। पिछले मैच में बाईस रन लगाए जिसमें तीन छक्के इनके इंक्लूड थे, तो समझ सकते हैं कितने ईजिली ये बैटिंग करते हैं, बस वही है कि बैटिंग इनकी जल्दी आ जाए। फिर आते हैं डैनियल सैम जो पिछले मैच में काफ़ी कॉस्टली साबित हुए थे, तीन ओवर में ही इन्होंने पचास रन के आसपास खा लिए थे, बट कोई बात नहीं, कभी-कभी प्लेयर्स का ऑफ डे होता है। वैसे भी सैम्स का अगर हम देखें तो लंबे टाइम से उतने विकेट टेकिंग ऑप्शन नहीं चल रहे। फिर मुरुगन अश्विन आते हैं जो खास करके सेकंड बॉलिंग केस में काफ़ी अच्छा कर जाते हैं। लास्ट मैच में दो विकेट लेके गए, उसके पहले शून्य विकेट, दो विकेट, तो इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैच में चार विकेटें मुरुगन ने निकाली हुई।
आगे हम चलते हैं और बात करते हैं बाकी प्लेयर्स की। जसप्रीत बुमराह, टिमल मिल्स, बेसिल थम्पी, जिसमें बेसिल थम्पी जो है उतने इफेक्टिव नहीं दिख रहे और वहीं टिमल मिल्स और जसप्रीत बुमराह काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, खास करके टिमल मिल्स। अगर हम मिल्स की बात करें तो आखिरी मैच में दो विकेटें निकाली, उसके पहले तीन विकेट, एक विकेट, शून्य विकेट, तो फॉर्म बहुत शानदार है, ठीक है। तो इनको तो आपको लेना ही है और बुमराह को भी लेना है। बुमराह का हेड टू हेड बहुत अच्छा है, देख सकते हैं बुमराह ने आखिरी तीन मैचेस में हर बार विकेट निकाली अपोजिशन टीम की। बेंच में इनके पास टिम डेविड है, अनमोलप्रीत सिंह है, रमनदीप सिंह, जयदेव उनादकट है। बाकी बेंच स्ट्रेंथ भी आप देख सकते हैं, ये बेंच स्ट्रेंथ है एमआई की, ये प्लेइंग इलेवन है, ये बेंच स्ट्रेंथ है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं अगली टीम की, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, जिसमें आपको फाफ डुप्लेसिस ओपन करते हुए दिखेंगे अनुज रावत के साथ। अच्छा, यहाँ पे मैं एक मेंशन करना भूल गया, रदरफोर्ड की जगह पे इस मैच में ग्लेन मैक्सवेल खेलेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अभी मैं आपको ग्लेन मैक्सवेल के आगे स्टैट बताऊंगा और वो नंबर चार पे क्यों बहुत अच्छे पिक होंगे कप्तानी के, वो भी आपको बताऊंगा। फाफ डुप्लेसिस की बात करें, कप्तान राइटी बैट्समैन, इकतीस का एवरेज इनका, रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है, बाकी प्लेयर्स के मुकाबले तो ये बहुत कंसिस्टेंसी रन कंसिस्टेंसी से रन बनाते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट होंगे। वहीं अगर हम हेड टू हेड देखें तो आखिरी तीन मैच में एक बार फिफ्टी लगाया इन्होंने एमआई के खिलाफ। अनुज रावत की बात करें तो एमआई को कभी फेस नहीं करा, but most of the matches में ट्वेंटी प्लस की स्कोरिंग इन्होंने कर रखी है, तो उतने बेकार बल्लेबाज भी नहीं है, अच्छे बल्लेबाज है, बट वही एक उतना बड़ा स्कोर नहीं बना पाते, बीस के आसपास आउट हो जाते हैं। विराट कोहली की बात करें तो फोर्टी वन का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा स्टैट है, आखिरी तीन मैच में दो बार स्कोरिंग अच्छी करी है। यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल आपको नंबर चार पे बैटिंग करते हुए देखेंगे, शेरफेन रदरफोर्ड को बेंच में जाना पड़ेगा। अभी मैं आपको ग्लेन मैक्सवेल के आगे स्टैट बताऊंगा, जो कि अपोजिशन टीम के कुछ लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ बॉलिंग भी कर सकते हैं। फिर आते हैं वनिंदु हसरंगा, जो कि इस सीज़न काफ़ी बढ़िया फॉर्म में लगे, देख सकते हैं परफॉर्मेंस वाइज इनकी वैसे बैटिंग आने का चांस कम रहता है और इन्होंने इनको मैंने थोड़ा सा ऊपर ज़रूर बैटिंग में दिखा दिया, बट आमतौर पे टीम कर क्या रही है कि इनसे पहले शाहबाज अहमद को भेज रही है, डेविड विली को भेज रही है और दिनेश कार्तिक को भी इवन काफ़ी नीचे भेज रही है। हालांकि एज अ फिनिशर खेल रहे हैं दिनेश कार्तिक, बट वही है कि बहुत ज़्यादा रन बना दे रहे, फिनिश करते आते, ठीक है। तो कभी कभी होता है फिनिशर के पास उतना मौका नहीं मिल पाता, तो आप ये मत सोचिएगा कार्तिक बहुत ज़्यादा रन बना रहे तो आपको इनको लेना ही है, बट इस चीज़ का ध्यान रखिए कि ये फिनिश करने आएंगे गेम को, ये टॉप ऑर्डर में नहीं खेलेंगे, ये आखिरी के तीन चार ओवर वाले प्लेयर अभी बने हुए हैं, ठीक है। टीम ने इनको वो रोल दिया हुआ है। आपको ख़ास तौर पे देखिए, जैसे अभी बैटिंग ऑर्डर क्या होगा मैं आपको बता दूं, डुप्लेसी रावत आपके लिए ओपन करते दिखेंगे, नंबर तीन पे विराट कोहली, नंबर चार पे मैक्सवेल हो गए, ठीक है। उसके बाद नंबर पाँच पे कौन आएगा, नंबर पाँच पे विली को भेजेंगे ये, नंबर छः पे किसको भेजेंगे, शहबाज अहमद को भेजेंगे। उसके बाद सात और आठ पे फिर दिनेश कार्तिक, वनिंदु हसरंगा, ये लोग आपको देखने को मिलेंगे। इस सीज़न वनिंदु हसरंगा ने बॉलिंग में बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दिए और दिनेश कार्तिक ने एज अ फिनिशर बैटिंग में बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दिए। ये टीम इतनी भी ख़राब नहीं है, इस बार ठीक ठाक लग रही है, बट इनका थोड़ा सा पेस डिपार्टमेंट गड़बड़ है, जिसमें सिराज बहुत ही आउट ऑफ फॉर्म दिख रहे हैं और अक्षदीप भी देखिए उतने एक्सपीरियंस प्लेयर तो है नहीं, तो इनसे भी आप उतनी एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते। सिर्फ हर्षल पटेल इनके पास एक अच्छे बॉलर है जिन पर मैं थोड़ा सा भरोसा जता सकता हूँ, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे आप स्टैट देख लीजिए, सबसे पहले तो आप हर्षल के स्टैट देख लीजिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे।
हर्षल ने आखिरी आखिरी बार जब अपोजिशन टीम के खिलाफ खेला था पाँच चार विकेट, पाँच विकेट निकाले थे, तो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। मैक्सवेल का मैं आपको बता रहा था, मैक्सवेल का हेड टू हेड कितना अच्छा है और रिसेंट फॉर्म कितना अच्छा है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और साथ ही साथ अपोजिशन टीम के खिलाफ कुछ ओवर ये बॉलिंग भी कर सकते हैं, हालांकि पास्ट में बॉलिंग करी बट विकेट नहीं मिले, बट एटलीस्ट ये आपको रन्स तो बना के देते ही हैं, तो बॉलिंग हमेशा इनका बोनस होता है। हेड टू हेड भी काफ़ी अच्छा है, तो इनसे एक्सपेक्टेशन चार नंबर या तीन नंबर पर अच्छी करी जाएगी जहाँ भी इनको बैटिंग करने का मौका मिले। बेंच स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं इस टीम की, आरसीबी की, तो अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है स्टैट बेस पर उसको ले सकते हैं। डेथ ओवर्स की बात करें तो आरसीबी की तरफ से मोहम्मद सिराज, हर्षल पटेल आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए देखेंगे और इसके अलावा आकाशदीप का भी यूज़ कर लेते हैं। मुंबई इंडियंस की तरफ से प्रॉपर डेथ गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और टिमल मिल्स डेथ में गेंदबाजी करते हैं। आगे हम बात करते हैं हमारी टीम की, क्या हमारी टीम बनेगी, तो देख सकते हैं मैंने अपनी टीम में कप्तान मैक्सवेल को बना दिया, वाइस कप्तान ईशान किशन को बना दिया, Faf du Plessis, Virat Kohli, Surya Kumar Yadav, Rohit Sharma को टीम में लिया है। इसके बाद मैंने डेवाल्ड ब्रेविस को लिया है, वनिंदु हसरंगा को लिया है, टिमल मिल्स, जसप्रीत बुमराह और हर्षल पटेल को लिया है। आपके पास मुरुगन अश्विन भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, ग्रैंड लीग की टीम्स में आप उनको ट्राई कर सकते हैं। साथ साथ तिलक वर्मा को भी ले सकते हैं। मैंने बस तिलक वर्मा को इसलिए नहीं लिया क्योंकि बैटिंग पोजीशन काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया है, वरना वो बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। इवन अभी I think M I की टीम में सबसे बढ़िया स्कोरिंग उन्होंने ही करी है, जो अगर आप कंसिस्टेंसी लेवल की बात करें। तिलक वर्मा बहुत शानदार बल्लेबाज, बट वही है कि उसकी बैटिंग थोड़ा सा डाउन चली गई है। कप्तानी मैंने मैक्सवेल को दी है, बैटिंग रिकॉर्ड अच्छे हैं, हेड टू हेड भी अच्छा है और एक दो बार बॉलिंग भी इनसे एक्सपेक्ट की जा सकती है सामने वाले टीम के लेफ्ट हैंडर जैसे कि ईशान किशन के खिलाफ हो सकता है शुरुआत से ईशान किशन के खिलाफ ग्लेन मैक्सवेल आ जाएँ बॉलिंग करने, तो इस कंडीशन में आप चाहें तो ईशान किशन को वाइस कप्तान ना बना के आपके पास और अच्छे ऑप्शंस में सूर्य कुमार यादव रहेंगे। रोहित शर्मा उतने अच्छे फॉर्म में नहीं लग रहा है, सूर्य कुमार यादव फिर भी ठीक फॉर्म में है और ऐसी विराट कोहली से बेटर फॉर्म में फाफ डुप्लेसिस हैं और वनिंदु हसरंगा बॉलिंग में अच्छा कर रहे हैं तो इनको भी ट्राई किया जा सकता है एज अ वाइस कैप्टन। तो गाइस जिन लोगों ने अभी तक मैं आपको बता दूं FX गिव अवे में पार्ट नहीं लिया, पार्ट ले लीजिए। दस तारीख तक आपको आईफोन मिल रहा है। अगर आप आईफोन जीतना चाहते हैं तो FX यूज़र बन जाइए। FX यूज़र बनने के लिए आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर आपको लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, Refer Code FX लगा के फैन टू प्ले एप्लीकेशन पे, और उसके बाद आपको यहाँ पे डिपॉजिट करना है। आपको डिपॉजिट करने के दो मौके यहाँ पे मिलेंगे, पाँच हज़ार से पाँच लाख तक आप डिपॉजिट कर सकते हैं और आपके डिपॉजिट पे आपको पाँच परसेंट का एक्स्ट्रा कैश मिलेगा FX गिव अवे के तहत। यानी अगर आपने दस हज़ार रुपये का डिपॉजिट किया तो पाँच सौ रुपये आपके अकाउंट में एक्स्ट्रा आएंगे अगर आप FX यूज़र हैं, ठीक है। बस आपको जब आप डिपॉजिट करें तो नीचे आपको FX गिव अवे एक कोड कूपन बना रहता है, उस कूपन पे बस आपको क्लिक करना है। और अगर आप FX यूज़र हैं, अगर आपने FX कोड लगा के साइन अप किया था तो डिपॉजिट सेक्शन में आपको वो कोड ज़रूर दिखेगा और उस कोड पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे वो कोड अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। पाँच परसेंट का आपको रियल कैश मिलेगा, प्लस जो लोग हाईएस्ट डिपॉजिट करेंगे उनको एप्पल का फ़ोन, सैमसंग गैलेक्सी का फ़ोन और इको डॉट फोर्थ जनरेशन मिलने वाला है। तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाइएगा और इस पर आप ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट कीजिएगा।
आगे हम बात करते हैं Telegram चैनल की, तो जिन लोगों ने Telegram पे हमें ज्वाइन नहीं करा कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और Instagram पे भी अगर आपको कोई तकलीफ होती है, फैंटेसी साइट से रिलेटेड कोई दिक्कत आती है, तो आप डायरेक्टली मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हैं। इसलिए मैं अपना Instagram प्रोफाइल भी आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि आप, आपका मुझ तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है अगर कोई आपको इशू होता है तो, ठीक है। तो आपका इशू मैं बहुत जल्दी ठीक करवा दूंगा। आपको बस करना क्या है कि Instagram पर हमें फॉलो कर लीजिए और कोई भी समस्या होती है तो सीधा डीएम कर दीजिए। और Telegram से जुड़े रहिएगा, वहाँ पर हम आपको फाइनल टीम्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं। सो गाइज I think आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।